जंगली जानवर उन जगों पर बेफिकर विचरन कर रहे हैं जो कभी दरसल उनी की विरासत थी। अब जानवर आजादी और बिना डर के बाहर घूम रहे हैं। ऐसे ये वीडियो पुरे देश भर से सामने आ रही है। जैसे ओडीशा के समुदरी तड़ पर इस बार अंडे देने के लिए लुक्त पराए साथ लाख नब्बे हजार ओलिव रिड ले कच्छुए पहुँचे। अगर इसे इस महामारी का गुड इफेक्ट कहा जाए तो अतिश योक्ति नहीं होगी। इन कच्छुओं ने गहिर माथा रूसी कुल्ये में 6 करोड से जादा अंडे दि है कि अगर इनसानों की विदिविदियां सीमित नहीं होती तो इन में से भहुत सारे रास्ते भी मर जाते या फिर अन्य बाधाओं के चलते पहुची नहीं पाते। रिपोर्ट्स के अंसार मानो घुस पैठ और तट पर कचरे के धेर ने उन्हें 2019 में घुसले से दूर रख वारल वीडियो में देखा जा सकता है कि गेंडा सडक पर घुंडता है तब ही वहां एक शक्स गेंडे को देखकर दौड़ वरा रहता है जैसे कह रहा हो कि लॉगडाउन से बाहर नहीं निकलने का लेकिन शक्स से तीजी से भाग निकलता है और गेंडा आगे की तरफ निक कर रही है इस वीडियो को वन अधिकारी प्रवेंड कास्वान ने सोचल मीडिया पर शेयर किया जब से लोग घरों में रह रहे हैं तब से डॉल्फिन्स मरीन ड्राइव के तड़ पर आ गई है इतनी संख्या में डॉल्फिन एक साथ तड़ पर कभी नहीं आती थी अब हाथी को देख दूद वाला घबरा कर बाइक से गिर जाता है वही हाथी अपने रास्ते से निकल जाता है इसी क्रम में दूसरी वीडियो करनाटक की बताई जा रही है जिसमें पूरे हाथी के समू को सड़क पर जाते वे देखा जा सकता है दिल्ली में जहां पहले तमाम तरह के शोर के कारण हम पक्षियों की चहचाहाट भूल चुके थे अब वो दोबारा सुनाई देने लगे है लोगडाउन की वज़े से अब उल्लू, शिक्रा, मोर, ब्लैक इबीज, ग्रीन पीजन, पर्पल, संबर्ड जैसी कई प्रजातिय दिल्ली के रिहाइशीक शेक्त्रों में दिखाई दे रही है इस वीडियो में देहरदून की कॉलोनी में खाली सड़क पर दोड़ते हुए हिरन को साह देखाना सकता है और इसके अलावा भारतिय वन अदिकारी सुषान्त नंदा द्वारा ट्वीटर पर पोस्ट की गए इस दूसरी वीडियो में तीन सामभर हिरनों को उत्तराखंड की एक सुसाइटी में टहलते हुए देखा जा सकता है जबकि घर के अंदर बंद लोगों ने इस दृष्य को अपने कायमरे में कैद कर लिया सड़कों पर सुधंधर रूप से घूमते हुए इन वल्ले जीओं की आदत ना होने के कारण कुत्तों को हिरनों पर भौकते हुए सुना जा सकता है यहां तक कि बच्चों को इन सामबर हिरनों को रेंडियर बोलते हुए सुना जा सकता है यानि बच्चों को यूरोपियन हिरन रेंडियर के बारे में तो पता है लेकिन हमारे लोकल वाइल्ड लाइफ सामबर के बारे में नहीं पता क्या हम अपने बच्चों को यही शिक्षा दे रहे हैं इस तीसरी वीडियो में पूरे हिरन के समू को सड़क पर घूनते वे देखा जा सकता है जहां लॉकडाउन से पहले गाड़ियां दोड़ती थी जहां इटलिया में इस महामारी का सबसे अधिक प्रभाव पड़ा वहीं लॉकडाउन के चलते साडीनिया के तटों पर क्रूज गायब है और अब डॉल्फिन्स वापस तटों के पास लॉट रही है और मस्ती कर रही है ये विडियो 27 मार्च नोड़ा से आई है जिसमें कुछ पुलिस वालों को जंगलों में घूमने वाली नील गाय सेक्टर 38 ए स्तित जी आईपी मौल के पास घूमती दिखी नोड़ा का सेक्टर 38 ए पौश सेक्टर में माना जाता है इसलिए ऐसा द्रिश्चे लोगों के लिए किसी अचंबे से घंबनी है भारती वन सेवा के अधिगारियों ने वन्य जीओं की वीडियो शेयर किये जिन में विलप्त होने के कगार पर पहुंच चुके कस्तूरी बिलाव यानि मालाबार स्वीट नाम की बिग कैट का वीडियो भी शामिल है जिनने आखरे बार 1990 में देखा गया था आईएफस अधिकारी सुशांत नंदा ने केरल के कोजी कोड में सडक पर घूनते वे कस्तूरी बिलाव का वीडियो साचा किया उन्होंने वीडियो के साथ साजा कियोए ट्वीट में कहा ये जीव गंभी रूप से खत्रे में है और अब सिर्फ धाईसो वेस्क बिलाव ही बचे हैं इन्हें 1990 के बाद से नहीं देखा गया था इसी प्रकार इसराइल के तेल अविव एयरपूर्ट पर गीज के परिवार को विचरन करते कैमरे में रिकॉर्ड किया गया उत्री वेल्स के लेंदूडनों की सुनसान सडकों पर कश्मीरी बकरियों के एक जुन्ड को तहलते वें देखा जा सकता है। जहांकि निवासी भी बाकी देशों की तरह महामारी के दोरान लॉकडाउन में हैं। ये कश्मीरी बकरियां ग्रेट और में से नीचे शहर में आ गई थी। इन सडकों पर तहलते, भागते और घास और ज़ाडियां खाते आसानी से देखा जा सकता है इसी प्रकार सिंगापूर के मरीना बे एरिया के चारो तरफ उध बिलाओं को खेलते देखा जा रहा है वैसे यहां उध बिलाओं को देखना इतना खास नहीं है लेकिन इस वीडियो में आप इन्हें बिना किसी डर के निश्चिंत होकर खेलते वी देख सकते हैं जो लोगों की मौजूदगी में पहले नहीं होता था मेट्रो वैंकूवर के नौर्थ तर्ट पर इंडियन आर में किलर वेल को उपर आते हुए भी देखा गया ऐसा 69 साल में पहली बार हुआ ठीक ऐसा ही फ्रांस में भी वेल देखने को मिली लेकिन जहां कुछ जंगली जानवरों को लोगडाउन के दौरान काफी सुकून मिल रहा है वहीं दूसरी और कई जानवरों को काफी परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है जैसे कुटे, कबूतर, बंदर, इत्यादी जो खाने के लिए पूरी तरह इंसानों पर आश्रित हो चुके हैं इसलिए जब भी आप किसी जरूरी काम से बाहर निकलें तो इनका जरूर खयाल रखें लोगडाउन की वज़े से जहां तमाम फैक्टरीज बंद है, या तायाद के तमाम साधन बंद है अंतराश्ट्री इस सर पर अर्थ विवस्ता को भारी धक्का लग रहा है लाखों लोग बिरूसगार हुए हैं शेयर बाजार आउंधे मूग गिर चला है लेकिन अच्छी बात ये है कि कार्बन उत्सरजन रुप गया है अमेरिका की न्योग शेहर की बात करें तो पिछले साल की तुलना में इस साल वहां प्रदूशन 50 प्रतिशत कम हो गया है जिस यमना नदी से कभी बदबु आया करती थी उसके आसपास अब खुश्बुदार वातावरण हो गया है महामारी की वज़े से पूरे देश में जब से 21 दिन का लॉग डाउन लगा है तब से अब तक पॉलुशन के स्थर में काफी कमी आ गई है खासकर यमना नदी पर इसका असर साफ देखा जा रहा है इस नदी को साफ करने के लिए सरकार करोडो रुपय खर्च कर रही है लेकिन फिर भी अधिक सफाई नहीं हो पाई थी जो लोगडाउन की वज़े से इतनी साफ हो गई केवल राजधानी दिल्ली ही नहीं बलकि देश भर के अन्य राज्यों में भी इस महामारी का सकारात्मक परणाम देखने को मिला जैसे गंगा का जल फिर से निर्मल होने लगा है दावे के अनुसार गंगा जल में 35-40 प्रतिशत का सुधार देखने को मिला कारखानों के बंद होने के चलते गंगा में मिलने वाला दूशीत जल नदारत है जिससे पानी स्वच दिख रहा है घाटों के किनारे होने वाली गतिविदिया बंध है जैसे शव जलना, नौकायान, अन्य गतिविदिया इसके कारण भी 5 प्रतिशत गंदगी कम हुई है इसमें घुलित ऑक्सिजन 5-6 प्रति लीटर एमजी से बढ़कर 8-9 हो गई है लोगडाउन के वज़े से ऐसा ही हाल वैनिस की नहरों का है पानी में देखने पर आस्चेरेजनक द्रिश्य दिखाई दे रहा है ना केवल रेतीले तल को साफ साफ देखा जा सकता है बलकि छूटी मचलियां केकडे वापस लोटाएं और बहुरंगी पौधे भी साफ साफ दिखाई दे रहे है पानी बिलकुल क्रिस्टल क्लियर हो चुका है जब फैक्टरीज और गाडियां बंध है तो हवा में प्रदूशन भी कम हुआ और ओजोन परत में सुधार के संकेत मिले वाईव प्रदूशन की कमी के चलते पेड़ पौधे अब सुच हवा में सांस ले रहे है परियावरन पर सकारात्वा कसर देखने को मिल रहा है हवा साफ हो गई है आसमान नीला दिखाई दे रहा है पूरा मंजर बदलता हूँ नजर आ रहा है सुबह अकसर नीन्द अलारम से नहीं पर इंगों की शोर से खुलती है जिसकी आवाज भी हम भूल चिकते बालकनी में जाएं तो नजर ऐसे आसमान पर पड़ती है जो अजने भी नजर आता है इतना नीला आसमान दिली NCR में रहने वाले बहुत से लोगों ने जिन्दी में शायद पहली बार देखाऊ फलक पर उड़ते हुए सफेद रुई जैसे बादल बहुत दिलकश लग रहे है यही हाल पूरे भारत और विशू का भी है इसी कारण चीन में भी कारबन उत्सर्जन में 25 फीसदी कमी आई है पिछले साल इनी दिनों की तुल्ला में चीन के 337 शहरों की हवा की गुड़मत्ता में 11.54 फीसदी का सुधार हुआ यह आकड़े खुद चीन के पर्यावरन मंतराले ने जारी किये है योरोप की सेटलाइट तस्वीर ही बताती है कि उत्तरी इटली से नाइट्रोजन डायोकसाइड उत्सर्जन कम हो रहा है ब्रिटन और स्पेन की भी कुछ ऐसी कहानी है यहां तक कि लॉकडाउन के दोरान दुनिया के अधिकांश हिस्सों में धर्ती की सत्या पर कमपन कम हुआ है लेकिन सवाल यह उड़ता है कि जब दुनिया फिर से पहली की तरह चलने लगी तो क्या कार्बन उत्सर्जन फिर से नहीं बढ़ेगा परियावरन में जो बदलाव आज हम देख पा रहे हैं क्या वो हमेशा के लिए स्थेर हो जाएंगे अब दुबारा बात हम पराती है कि आगे हम प्रकर्ती के साथ सब सही हो जाने पर कैसे पेश आएंगे अभी लॉकडाउन की वज़े से परियावरन में जो बदलाव हमें देखने को मिले उसको हम हमेशा के लिए अपने जहन में बैठा पाते हैं कि नहीं परियावरन को बचाने के लिए लोगों को अपनी आदतें बदलनी होगी अगर वो खुद नहीं बदलते हैं तो उन्हें जबरन बदलवाना पड़ेगा जिस तरह मौजूदा समय में जान बचाना लोगों की प्रात्मिक्ता बना हुआ है वैसे ही लोगों को परियावरन के प्रतिचिंतित कराया जाना ज़रूरी है परियावरन कारेकरता गरेटा की तरहां इसे एक मिशन के तौर पर लिया जाए गरेटा इस मुश्किल समय में भी डिजिटल प्लेटफॉर्म से अपना मिशन आगे बढ़ा रही है उमीद है आप इन बातों का ध्यान रखेंगे इस महामारी ने एक बात साफ कर दी है कि मुश्किल घड़ी में सारी दुनिया एक साथ खड़ी होकर एक दूसरे का साथ देने के लिए तयार है तो फिर क्या यही जजबा और इच्छा शक्ती हम पर्यावरन बचाने के लिए जाहिर नहीं कर सकते हमें उमीद है इस समय का अंदकार हम स्वच्छ और हरे भरे वातावरन से मिटा देंगे तबी असली मायनों में बहारे लोतेंगी